हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका गेट इट क्लियर चैनल पर। गाइस, आपके गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में वैकेंसीज अवेलेबल हैं, तो आइए हम जान लेते हैं कि कौन से डिपार्टमेंट में आपकी वैकेंसी अवेलेबल है और उस फॉर्म को आपने कैसे फिल करना है, फॉर्म की लास्ट तारीख उसकी क्या होगी। ठीक है गाइस। गाइस, यहाँ पर आपकी वैकेंसी जो अवेलेबल है वो है department of fisheries Himachal Pradesh. तो आपने सबसे पहले गूगल को ओपन करना है और उसमें आपने ये वाली चीज़ डालनी है। जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो उसके पास आपके, उसके बाद आपके पास ये वाला पेज खुल के आएगा। उसमें आपने क्या करना है, जो आपको नंबर वन पर जो यहाँ पर लिंक दिख रहा है इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास उनकी ये वेबसाइट खुल के आ जाएगी। और गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर नोटिस में, नोटिस बोर्ड में यहाँ पर इनके जो है वो लेटेस्ट जो भी चीज़ें डली है वो आती रहती हैं। तो ऊपर आपको ये लिखा हुआ आ जाएगा vacancies for the post of driver. ठीक है गाइस, तो जैसे ही इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये वाली चीज़ खुल के आ जाएगी पीडीएफ। ठीक है, तो हम चलते वन बाय वन चीज़ें डिस्कस करते हैं कि क्या है। देखो गाइस, यहाँ पर applications are invited for filling up two post of driver in department of fisheries HP. Guys, daily basis पे यहाँ पर आपको रखा जा रहा है और यहाँ पर डिटेल और क्राइटेरिया उन्होंने मेंशन करके रखा है। नेम ऑफ पोस्ट जो है वो है ड्राइवर और गाइस ये क्लास थ्री की पोस्ट है, डेली बेसिस के ऊपर है यहाँ पर। ठीक है, जैसे भी आपके गवर्नमेंट ऑफ एचपी के नॉर्म्स होते हैं उतने ही पैसे आपको मिलेंगे। ब्रेकअप ऑफ पोस्ट देखें तो जनरल अनरिजर्व्ड की एक पोस्ट है और एससी अनरिजर्व्ड की, एससी की एक पोस्ट है। यहाँ पर आगे कुछ नहीं मेंशन करके रखा है कि अनरिजर्व्ड की है कि किसकी है, तो यहाँ पर एससी की सीधी क्लियर कट एक पोस्ट है। टोटल यहाँ पर दो पोस्टें मेंशन करके रखी है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आप मैट्रिक पास होने चाहिए और उसके इक्विवेलेंट हैं तो भी चलेगा आपका। Recognised board of school education या इंस्टीट्यूशन आपका होना चाहिए। Must possess valid driving licence होना चाहिए। ठीक है, plying of heavy light vehicles in hilly terrain area. आपको पता है कि आपको हिल एरिया में वहाँ ड्राइव करना है, तो यहाँ पर उन्होंने ये वाली एसेंशियल क्वालिफिकेशन में डाल दिया है। डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस की बात करें हम यहाँ पर तो should have knowledge of custom, manners and dialects of Himachal Pradesh and suitability for appointment in peculiar condition prevailing in the state. Guys, ये आपको पता है डिजायरेबल क्वालिफिकेशन होती है। एज की यहाँ बात करें तो यहाँ पर 18 साल से आप 45 वर्ष के बीच में होनी चाहिए और एक एक दो हज़ार इक्कीस तक आपने क्या करनी है, अपनी एज कैलकुलेट कर लेनी है। रिलैक्सेशन जो आपको पता है दिया जाता है, जो भी आपके गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शन इशूड होते रहते हैं टाइम टू टाइम, तो उनको दिया जाता है। मोड ऑफ सिलेक्शन देखें गाइस तो यहाँ पर सबसे पहले written objective type screening test conduct करवाया जाएगा 85 मार्क्स का। ड्राइविंग स्किल टेस्ट जो होगा वो क्वालिफाइंग नेचर में होगा और इवेल्युएशन होगी जो भी आपके पैरामीटर्स डिवाइस किए हुए हैं डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल में, जो भी जब भी इनकी नोटिफिकेशन आई थी उसके अकॉर्डिंग, तो यहाँ 15 नंबर की आपकी वो होगी। सिलेबस देखें हम स्क्रीनिंग टेस्ट का, तो दोस्तों यहाँ पर जो है वो आपके 85 क्वेश्चंस पूछे जाएँगे और हर क्वेश्चन का आपको एक नंबर मिलेगा। तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाएँगे और यहाँ पर सिलेबस जो होगा वो related to post of driver होगा और जिसके क्या होंगे 50 क्वेश्चन होंगे और 50 मार्क्स के ही होंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस यहाँ पर रिलेटेड टू इंग्लिश पूछे जाएँगे और मैट्रिक स्टैंडर्ड की वो इंग्लिश पूछी जाएगी, उसके भी आपको 10 क्वेश्चन आएँगे। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो होंगे वो हिंदी के होंगे और मैट्रिक स्टैंडर्ड की ही हिंदी पूछी जाएगी, 10 क्वेश्चन पूछे जाएँगे। और ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो है वो रिलेटेड टू एचपीजी की और करंट अफेयर पूछे जाएँगे और वो आपके 15 क्वेश्चन होंगे। तो इसी के हिसाब से आपके टोटल क्वेश्चन क्या हो गए, 85 हो गए और मार्क्स भी आपके कितने हो गए, 85 हो गए। आप देखें ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन तो आपको 90 मिनट दिए जाएँगे इन सब क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए, ठीक है इस। अब देखो हम नोट एंड इंस्ट्रक्शन की बात करें एप्लीकेंट्स के, तो यहाँ पर सबसे पहले बताया गया है कि application sought earlier for the post of driver stand cancelled and applicants are required to apply fresh. Guys अगर पहले भी किसी ने 2019 में इसके लिए अप्लाई किया था तो भी उसको जो है वो इसके साथ नहीं रिलेट किया जा रहा, आपको फिर से जो है वो फ्रेश अप्लाई करना पड़ेगा। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। The application on prescribed format along with relevant supporting document as prescribed by the government wide notification, date यहाँ मेंशन कर रखी है। तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, मैं हिंदी में समझा देती हूँ कि आपको जो भी रेलेवेंट सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आपके बताए गए हैं वो आपने सारे के सारे वहाँ पर लगाने हैं एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। और यहाँ पर कहाँ उसको आपने पोस्ट करना है, आपके पहुँचने चाहिए reach in the office of the director cum warden of fisheries Himachal Pradesh Bilaspur 174001 यहाँ पर पोस्ट कोड दे के रखा है और डेट दे के रखी है इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस, या ऑन को या तो उससे पहले, ठीक है। इस दिन पहुँचे तो भी ठीक है और उसके पहले पहुँचे तो ठीक है, उसके बाद पहुँचे तो फिर वहाँ पर आपका गड़बड़ हो जाएगी। नॉन शेड्यूल्ड ट्राइब एरिया के लिए यहाँ पर डेट जो है वो दस एक दो हज़ार बाईस उन्होंने दे के रखी है। देखो यहाँ पर उन्होंने खास तौर पे मेंशन करके रखा है कि application received after the last date और फाउंड इनकम्प्लीट will be rejected, या तो लास्ट डेट के बाद पहुँचे या इनकम्प्लीट हुए और एंड नो तो वो रिजेक्ट हो जाएँगे और उसके रिगार्डिंग आपको कोई भी कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं दिया जाएगा, कोई टी ए डी ए आपको नहीं दिया जाएगा, ठीक है गाइज। अगर आप स्क्रीनिंग टेस्ट को आ रहे हैं, आपके जो भी प्रैक्टिकल टेस्ट हो रहा है उसके लिए आ रहे हैं, ठीक है। कैंडिडेट को कहीं भी पोस्ट किया जा सकता है all over the HP department of fisheries में, ठीक है, उसकी पोस्ट है। जो नंबर ऑफ पोस्ट है गाइज ये टेंटेटिव है, ये इंक्रीज और डिक्रीज हो सकती है, ठीक है। अगर इन केस अगर आपकी पोस्टें इंक्रीज हुई तो आपको वेटिंग लिस्ट में से जो है वो लोगों को उठाया जाएगा उस चीज़ के लिए, ठीक है गाइज।
कैंडिडेट्स को क्या करना पड़ेगा, डाउनलोड करना पड़ेगा application form from the official website directorate of fisheries HP Bilaspur, और वेबसाइट उन्होंने मेंशन करके रखी है। ठीक है गाइस, तो जो डिसीजन होगा डिपार्टमेंट का regarding the eligibility etcetera of the candidate for the admission to the driving test और the selection will be final. तो डिपार्टमेंट का डिसीजन यहाँ पर फाइनल रहेगा और कोई भी कॉरेस्पॉन्डिंग और पर्सनल इंक्वायरी जो है वो एंटरटेन नहीं होगी। तो इस चीज़ का आपने अच्छा खासा ध्यान रखना है गाइस, ये पैराग्राफ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखें डिटेल ऑफ क्राइटेरिया 15 मार्क्स का देखें तो number one weightage for minimum educational qualification की जो भी आपकी प्रोफेशनल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होती है फॉर टेक्निकल पोस्ट के लिए, तो यहाँ पर दो नंबर दिए गए हैं, टू एंड हाफ मार्क्स। तो गाइज यहाँ पर यहाँ उन्होंने मेंशन कर दिया गया है कंसर्न्ड यूनिवर्सिटी और बोर्ड के। आपको पता है कि कुछ वेटेज होती है आपकी परसेंटेज के अकॉर्डिंग, उसमें कोई में से कैलकुलेट ये करते हैं फॉर्मूला लगाते लगा के और यहाँ पर फिर वो दे देते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल दोस्तों यहाँ पर इन्होंने मेंशन भी करके रखा है कि for example an individual has secured 50% marks. अगर आप 50% मार्क्स आपके आए हैं दसवीं में in the required educational qualification जो मांगी गई है, तो उसको क्या होगा 1.25 मार्क वहां पर मिलेगा। मतलब आपने क्या करना है, 50 गुना 0.025 करना है, फिर उसके हिसाब से आपका ये आ जाएगा। मतलब जितनी भी परसेंटेज आएगी उसको मल्टीप्लाई करना है आपने 0.025 से, सीधा का सीधा फंडा है यहाँ पर, और उस हिसाब से आपने अपने मार्क्स कैलकुलेट करने हैं। अगर आप बैकवर्ड एरिया से आए हैं तो आपको वन मार्क दिया जाएगा। बट देखो यहाँ पर आपकी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी का नाम उन्होंने साथ में लिख के रखा है, किसी से होना चाहिए कंसर्न्ड एसडीओ, तहसीलदार, नायब तहसीलदार से ही बनना चाहिए। लैंडलेस फैमिली से हैं जिसके पास आपका जो वन हेक्टेयर से कम ज़मीन है तो एक नंबर उसका मिलेगा। नॉन एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट है कि आपका फैमिली का कोई भी मेंबर अगर सरकारी नौकरी नहीं करता तो एक नंबर मिलेगा। Different abled person with more than forty percent impairment disability जो भी रहती है उसका एक नंबर। एनएसएस का अगर आपके पास है तो वन मार्क। बीपीएल फैमिली से हैं तो दोस्तों दो नंबर मिलेंगे। Widow, divorcee, destitute, single women है तो वन मार्क। सिंगल डॉटर और ऑर्फन है तो भी वन मार्क मिलेगा। Training of at least six month duration related to the post applied for from the recognised university and institution guys अगर आपने की है तो उसका भी वन मार्क है। और एक्सपीरियंस है up to maximum five years का इन गवर्नमेंट और semi government organisation related to this post, तो वहां पर 0.5 मार्क्स दिया जाएगा ईच कंप्लीट ईयर का। तो टोटल यहाँ पर 15 मार्क्स का प्रावधान है। देखो दोस्तों कि अब आपने फॉर्म भरना कैसे है।
सबसे पहले हम बात करें तो ये सब आपने अपने टेंथ की मार्कशीट पकड़नी है और उसके हिसाब से ही अपने सारे की सारी डिटेल भरनी है। नेम ऑफ एप्लीकेंट भरना है, ठीक है, जैसे कि आपका नाम जो है वो राम है तो आर ए एम राम भरना है। फादर्स नेम यहाँ पर भरना है। यहाँ पर अपना देखना है कि आप मेल हैं कि फीमेल है, उसके हिसाब से आपने भरना है। अगर आप S C S T O B C ex serviceman है तो वो ज़रूर लिखिए। आपका जो मटेरियल स्टेटस है, ठीक है, वो भी लिखिए कि मैरिड है या अनमैरिड है, तो मेरे ख्याल से वो वाला स्टेटस यहाँ पर आएगा। डेट ऑफ बर्थ आपने यहाँ पर अपनी मेंशन करनी है कि क्या है, जैसे कि आपकी डेट ऑफ बर्थ है ten one nineteen ninety two, तो वो लिखिए। नेशनैलिटी आप लिखिए इंडियन है। परमानेंट एड्रेस आपने वही रखना है कि जो आपका जो बोनोफाइड होता है उसके ऊपर जो होता है वो आपने परमानेंट एड्रेस लिखना है और कॉरेस्पॉन्डिंग एड्रेस में आपने वो लिखना है जहाँ पर आप एट प्रेजेंट रह रहे हैं। यहाँ पर आपने पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लिखना है जो ड्यूली अटेस्टेड होना चाहिए गजेटेड ऑफिसर से ही दोस्तों, तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। अब हम बात करें यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर आपको दसवीं लिखना है। यहाँ पर टोटल ऑब्टेन मार्क्स, तो आपको कितने नंबर आए हैं, जैसे कि आपने टेंथ लिखा, यहाँ पर आपको माना 500 नंबर आए हैं तो वो लिखिए। टोटल मार्क्स 700 में से आते हैं तो यहाँ पर 700 लिखिए और यहाँ पर परसेंटेज कैलकुलेट करके रख दीजिए। कॉपी अटैच करनी है आपने यस, तो यहाँ पर यस भरना है कि कॉपी तो आपको अटैच करनी ही पड़ेगी। गाइज आपने जो भी कॉपी अटैच करनी है उसको गजेटेड ऑफिसर से ही अटेस्ट करवाइएगा, क्योंकि यहाँ पर सेल्फ अटेस्टेड तो ऊपर में मैंने कहीं पर भी नहीं पढ़ा देखा, ठीक है। बोनोफाइड हिमाचली सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो यस लिखिए। आप बीपीएल फैमिली से बिलोंग करते हैं तो यस लिखिए। और कॉपी गाइस, जिस चीज़ को आप यस कर रहे हो और जिस जिस चीज़ का आपने बेनिफिट लेना है उसकी आपने फोटोस्टेट कॉपी अटैच करते चलना है। ड्राइविंग लाइसेंस नंबर आपने लिखना है, किस तारीख को आपको इशू हुआ था, इशूइंग अथॉरिटी कौन सी थी, कब तक वैलिड है और ड्राइविंग लाइसेंस टाइप क्या है गाइस। जैसे कि आपको पता है permanent licence for commercial vehicle और लाइट मोटर व्हीकल है कि हैवी का है, तो वहाँ पर आपने सब मेंशन कर देना है। एक्सपीरियंस है आपके पास तो आप लिखिए। अगर आप क्या कर रहे हैं, किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय में सर्व अभी हैं, कहीं सर्व कर रहे हैं तो उसकी डिटेल लिखिए। टेलीफोन नंबर और मोबाइल नंबर यहाँ पर लिखिए, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर आपने लिखना है जो भी आपका चालू मोबाइल नंबर है। ईमेल एड्रेस आपने यहाँ पर लिखना है और आपने ईमेल चेक करते रहना है। आधार नंबर लिखना है यहाँ पर आपको ज़रूरी है। यहाँ पर लिखिए कि आप whether register in the employment exchange अगर हैं तो यस लिखिए और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है उसके बारे में भी लिखिए दोस्तों कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, आपको यहाँ पर मेंशन किया होता है जब आपको मिलता है फॉर्म वहाँ से। डिक्लेरेशन है तो आए यहाँ पर अपना नाम लिखिए कि जो भी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है वो ट्रू है और करेक्ट है।
और मैंने कुछ भी आपसे नहीं छुपाया है। अगर इसमें कुछ भी डिक्रीपेंसीज फाउंड हुई तो मेरा एप्लीकेशन फॉर्म जो है अगर उसको मतलब आपको पता है कि कोई भी एक्शन आपके रिगार्डिंग इसमें लिया जाता है या तो फिर आपका कैंडिडेचर जो है वो कैंसिल भी किया जाता है। यहाँ पर आपने डेट लिखनी है, जिस तारीख को आपने इस फॉर्म को भरना है, यहाँ पर अपना प्लेस लिखना है और यहाँ पर सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट करना है। गाइज अपने सिग्नेचर आपने खुद करने हैं और अपना फॉर्म भी आपने खुद ही भरना है, ठीक है दोस्तों। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। गाइज अब देखें कि अब सारे लोग जो हैं वो फॉर्म सबमिट तो नहीं करवा सकते खुद जाके, तो यहाँ पर पोस्टिंग एड्रेस की हम बात करें तो फ्रंट साइड पे आपने लिखना है to director cum warden of fisheries Bilaspur Himachal Pradesh और पिन कोड। गाइज ये मैंने एड्रेस आपके साथ पहले भी शेयर किया है तो आपने इसको लिखना है और बैक साइड में आपने गाइज अपना एड्रेस भी लिखना है। आपने इसको स्पीड पोस्ट करना है, रजिस्टर पोस्ट करना है, वो आपके ऊपर है, ठीक है दोस्तों। तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और हेल्पफुल लगा हो तो गेट इट क्लियर चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a good day and all the best.